नमस्ते बच्चों कैसे हो अच्छे हो बहुत अच्छा तो बच्चों आज हम क्या सिखने वाले हैं हाँ आज हम हिंदी पाषा सिखने वाले हैं आपकी प्रिये पाषा हिंदी तो बच्चो हिंदी पासा में हम क्या सिख रहे हैं? हिंदी वरणमाला सिख रहे हैं और हिंदी वरणमाला में हमने स्वर सीख लिये हैं तो अभी हम क्या सिख रहे हैं बच्चो हिंदी व्यंजन और हिंदी वियंजन में हमने गह से कबुतर, खशे खरगोस, गह से गमला सीख लिया है तो आज हम क्या सिखने वाले हैं? गह से घड़ी तो आईए देखते हैं गह से सुरू होने वाले कुछ सब्दों की चित्र गह, गह से घड़ी तो ये देखो बच्चों ये कौन सा फिच्चर है? कौन सा चित्र है? घड़ी का चित्र है गह, गह से घड़ और ये कौन सा चित्र है? घर का चित्र है गह से घड़ा ये क्या है बच्चों? घड़ा तो बच्चो आईए देखते हैं कि हम घह से कड़ी कैसे लिखेंगे यहाँ पर आपको कुछ पैटर्न दी गई है और इसी के हिसाब से हम सीखेंगे कि घह से कड़ी कैसे लिखा जाता है तो आईए देखते हैं कैसे लिखेंगे बच्चों यहाँ पर आपको उपर की ओर से शुरू करते हुए पहले क्या करना है छोटी सी दाहीनी वक्र रेखा बना देनी है ये छोटी सी दाहीनी वक्र रेखा हो जाने के बाद उससे जूड़कर दुसरी चोटी सी दुसरी दाही निवक्र रेखा नीचे की और बनानी है आईए देखते हैं एक बार और कैसे करना है पहले उपर से सुरू करते हुए एक चोटी सी दाही निवक्र रेखा उससे जुड़कर दूसरी चोटी से दाही निवक्र रेखा और फिर उससे जुड़कर एक खड़ी रेखा बना देनी है इस तरह से आए फिर से लिखते हैं क्या करेंगे दाहिनी वक्र रेखा उससे जुड़कर दूसरी दाहिनी वक्र रेखा उससे जुड़कर खड़ी रेखा और हिंदी में हम क्या करेंगे उपर की और आड़ी रेखा तो ये हो गया हमारा घसे खड़ी इसी तरह से हमें घसे खड़ी लिख लिखना है तो बच्चो insan, qh सेohi हमारी हमारी हिंदी की बुक में लिखेंगे, देखो यहां पर क्या लिखा है विंदु के ऊपर लिखो kh तो बच्चो हमने आपको सिखाई दिया है विंदु के सिर्ष के लिखा जाता है तो उसी की सबसे आपको ये पूरा पन्ना लिखना है तो बच्चो अब हम क्या सिखेंगे ग से खड़ी बिना बिंदू के कैसे लिखा जाता है यहाँ पर क्या लिखा है बोलो और लिखो ग से खड़ी और यह कौन सा चित्र है खड़ी का चित्र है तो बच्चो यहाँ पर आपको बिंदु के उपर लिखना है तो पहले एक बार पुर्णावर्तन कर लेते हैं यहाँ पर आपको चार रेखाय दी गई है और हिंदी अक्सर कहां से लिखना शुरू करना है दूसरी रेखा से तो आईए शुरू करते हैं पहले हम क्या करेंगे चोटी सी दाहीनी वक्र रेखा दूसरी रेखा से लेकर तीसरी रेखा तक फिर उससे जूर कर चोटी सी दूसरी दाहीनी वक्र रेखा और वो वक्र रेखा को आपको तीसरी रेखा तक ही ले जाना है फिर उस से जूरते हुए आपको एक खड़ी रेखा बना देनी है दूसरी रेखा से लेकर आखरी रेखा तक और उपर के और हम क्या करेंगे छोटी सी आड़ी रेखा तो इसी तरह से हमें बिंदू के उपर लिखना है तो बच्चो अभी हम बिना बिंदू के खड़ी लिखेंगे देखो बच्चो यहाँ पर आपको दूसरी रेखा के उपर दो बिंदू यह दिये गए है आपको पहले बिंदू से शुरू करना है यहाँ से आपको सुरू करते हुए एक छोटी सी दाहीनी वक्र रेखा बना देनी है उससे जुड़कर दूसरी दाहीनी वक्र रेखा बनानी है और उससे थोड़ा सा उपर के उल ले जाते हुए तीसरी रेखा के उपर ले जाना है फिर उस से जोड़ते हुए आपको एक छोटी सी खड़ी रेखा बनानी है दूसरी रेखा से लेकर आखरी रेखा तक और हिंदी अक्षर में क्या करना आवशक है? उपर की और आड़ी रेखा तो इसी इसाब से आपको गह से खड़ी बोलती बोलती लिखना है केसी लिखोंगे? घ से घड़ी तो इसी तरह से आपको ये पूरा पन्ना लिखना है